जिले के अंता में पुलिस ने चाइनीज मांझे के कारण हो रही घटनाओं को देखते हुए चाइनीज मांझा बेचने वालों के खिलाफ अभियान शुरू किया है। इसके तहत कार्रवाई करते हुए दो व्यक्तियों के कब्जे से बड़ी मात्रा में चाइनीज मांझा बरामद किया गया है। जिला कलेक्टर इंद्र सिंह राव द्वारा चाइनीज मांझे पर बैन लगाया गया है। साथ ही चाइनीज मांझा बेचने वाले के खिलाफ कार्रवाई के आदेश दिए गए हैं ताकि चाइनीज मांझे के कारण होने वाली घटनाओं से आमजन को राहत मिल सके। दूसरी ओर कस्बे में कई जगह छोटी बड़ी दुकानों पर बैन के बावजूद सरेआम चाइनीज मांझा बेचा जा रहा है। अब तक चाइनीज मांझा बेचने वालों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होने के कारण दुकानदारों के हौसले बुलंद हो गए हैं। इनका खामियाजा खामियाजा खामियाना खामियाजा निर्दोष आमजन को भुगतना पड़ रहा है। आपको बता दें कि राजधानी जयपुर में त्रिलो त्रिपोलिया बाजार में चाइनीज मांझे की चपेट में आने से चार साल के मासूम की मौत हो गई थी। वहीं सोडाला में भी एक युवक का चाइनीज मांझे की चपेट में आने से गला कट गया था। Additional police commissioner Ashok Gupta ने बताया कि शहर में चाइनीज मांझे की बिक्री को रोकने के लिए अभियान चलाया जा रहा है। इसके बावजूद भी चोरी छिपे कुछ लोग चाइनीज मांझा बेच रहे हैं। इसके चलते चार साल के मासूम फैजुद्दीन की चाइनीज मांझे की चपेट में आने से।